दोस्तों, welcome back to our channel. दोस्तों, बिहार शिक्षक भर्ती का जो आंसर की जारी किया गया है उसमें बहुत से प्रश्न ऐसे हैं जो आपको गलत देखने को मिले हैं। प्रश्न सही है दोस्तों, मतलब उसका जो आंसर है वो गलत देखने को मिला है, ठीक है। अगर बात करें मेरे भाई साइंस की, तो साइंस में आपको बता दें छः से सात प्रश्न ऐसे हैं दोस्तों जो आपको गलत देखने को मिले हैं, ठीक है। कोचिंग संस्था द्वारा कुछ और आंसर और आयोग के द्वारा कुछ और आंसर जारी किया गया है, तो भैया कुछ इस तरीके के मिस्टेक्स देखने को आपको मिली है। तो साइंस का बता ही दिया है। अगर बात करें हम दोस्तों मैथ की, तो मैथ में भी तीन चार सवाल ऐसे हैं, चार, तीन चार या फिर पाँच सवाल आप मान सकते हैं, तीन से पाँच सवाल ऐसे हैं जो जिसमें आपको मिस्टेक्स देखने को मिली है, ठीक है। तो इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं कि जो गर्ल्स का कट ऑफ है दोस्तों कितना रह सकता है इन सब चीज़ों को देखते हुए, और साथ ही साथ आपको बताएंगे कि कौन से प्रश्न ऐसे हैं जिन पर आपको क्लेम करनी चाहिए। तो जो भी चीज़ें विस्तार से बताएंगे, आप वीडियो में अंत तक बने रहिएगा, ठीक है। और लाइक वगैरह अगर नहीं किए हैं वीडियो को तो कर दीजिए, वीडियो को लाइक वगैरह कर दीजिए, और चैनल पर अगर पहली बार हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। मेरे भाई अगर बात करें गलत प्रश्नों की, तो गर्ल्स के सेट का बता रहे हैं हम आपको, ठीक है। गर्ल्स के सेट का बता रहे हैं कौन से प्रश्न ऐसे हैं दोस्तों जिन पर इनको आपत्तियाँ उठानी चाहिए। तो अगर बात करें हम पहले प्रश्न की, तो भैया आपको बता दें कि आपका जो एक प्रश्न था रीजनिंग में, मदन के भाई के अंकल करण के पिता भाई हैं, मदन और करण के बीच में क्या संबंध है, ठीक है। तो बीपीएससी के द्वारा जो दोस्तों जो आंसर जारी किया गया है वह गलत है, ठीक है। बीपीएससी के द्वारा जो आंसर जारी किया गया है यह गलत है। तो भैया आप इन प्रश्नों पर आपत्तियां उठा सकते हैं, तो आप आपत्तियां उठा सकते हैं इस पर, ठीक है। अगर बात करें हम दूसरे प्रश्न की, तो आइए बता देते हैं आपको दूसरे प्रश्न कौन सा दूसरा प्रश्न है जिन पर आपको आपत्तियां उठानी चाहिए। दूसरा प्रश्न है, समुद्र पारी भारतीय नागरिकता ओ आई योजना प्राप्त भारत निम्न में से किस एक्ट द्वारा प्रारंभ किया गया, ठीक है। तो अगर बात करें इसके बीपीएससी द्वारा जो इसका जो आंसर जारी किया गया है, तो बीपीएससी द्वारा जो आंसर जारी किया गया है दोस्तों वह है आपका 2003, ठीक है। लेकिन यह 2003 नहीं होगा दोस्तों, बल्कि इसका जो आंसर होगा यह होगा उन्नीस सौ पचपन। यह कुछ इस तरीके के प्रश्न आपको गलत देखने को मिले हैं, तो आप इस पर भी आपत्तियाँ उठा सकते हैं। अगर बात करें हम तीसरे प्रश्न की, तो तीसरा प्रश्न आपको बता दें कि कौन सा प्रश्न है जिस पर आपको आपत्तियाँ उठानी चाहिए। अगर बात करें हम तीसरे प्रश्न की, तो कौन सा महानदी पर स्थित है, हीराकुंड वाला नदी वाला जो प्रश्न था, ठीक है, तो उस पर भी आप आपत्तियाँ उठा सकते हैं। तो भैया बात करें अगर चौथे प्रश्न की, तो मेघ गर्जन के समय निम्न में से क्या सुरक्षित है। तो ये जो आपके सवाल है चौथा वाला मेघ गर्जन वाला, तो ये भी डाउटफुल है, ठीक है, तो आप इस पर भी आपत्तियाँ उठा सकते हैं। अगर आपको लगता है कि सर और भी प्रश्न हैं जिस पर आपत्ति उठानी चाहिए, तो आप आपके हिसाब से देख लीजिए। हमको ये चार प्रश्न देखने को मिले थे, तो हमने सोचा आप तक शेयर कर दें, ठीक है। तो आप इन प्रश्नों पर आपत्तियाँ उठा सकते हैं। यह गर्ल सेट के लिए बता रहे बताए थे जितने भी प्रश्न हैं, ठीक है। और अगर बात करें गर्ल्स के कट ऑफ की, इनका जो कट ऑफ है कितना रह सकता है, तो इनके इनका जो कट ऑफ है दोस्तों हम बता देते हैं।
अगर बात करें गर्ल्स की तो महिलाओं के लिए जो कट ऑफ बन सकता है इन सब चीज़ों को देखते हुए इनका जो कट ऑफ है बहुत ज़्यादा नहीं जाने वाला है, ठीक है। तो इनका जो कट ऑफ है यूआर कैटेगरी में फीमेल का कट ऑफ बता रहे हैं, ठीक है। तो यूआर कैटेगरी में जो फीमेल का कट ऑफ रह सकता है यह आपका रह सकता है अड़तालीस से पचपन, ठीक है, अड़तालीस से पचपन तक देखने को मिल सकता है यूआर कैटेगरी में। और अगर बात करें हम ओबीसी कैटेगरी की तो ओबीसी कैटेगरी में आपका जा सकता है इतना मान लीजिए कि छियालीस से अड़तालीस तक देखने को मिल सकता है। जी हाँ, ओबीसी कैटेगरी में जा सकता है छियालीस से अड़तालीस। अगर बात करें वहीं हम ओबीसी का बता ही दिए हैं। अगर बात करें हम ईबीसी की तो भैया ईबीसी का जो कट ऑफ बनेगा इतना मानकर चलिए तिरालीस से पैंतालीस, तिरालीस से पैंतालीस तक देखने को मिल सकता है, ठीक है, फीमेल का कट ऑफ। और वहीं बात करें एससी कैटेगरी की तो एससी का जो कट ऑफ रह सकता है या यह आपका रह सकता है चालीस से पैंतालीस, ठीक है, चालीस से पैंतालीस तक देखने को मिल सकता है एससी कैटेगरी में। और एसटी की अगर बात करें तो एसटी का मान मान कर चलिए आप लगभग आप मान लीजिए छत्तीस से चालीस, छत्तीस से चालीस तक देखने को मिल सकता है एसटी का कट ऑफ, ठीक है। और अगर बात करें हम ईडब्ल्यूएस की तो ईडब्ल्यूएस वालों का भी कट ऑफ बता देते हैं आपको। ईडब्ल्यूएस वालों का कट ऑफ रह सकता है चौवालीस से पैंतालीस या फिर छियालीस तक मान लीजिए आप, चौवालीस से छियालीस तक देखने को मिल सकता है ईडब्ल्यूएस का कट ऑफ, ठीक है। जितने भी कट ऑफ हम आपको बताए हैं ये फीमेल वालों के लिए है, तो कुछ निम्न प्रकार से इनका जो कट ऑफ है देखने को मिल सकता है। और जितने भी प्रश्न हम आपको बताए हैं इस पर आप आपत्तियां उठा सकते हैं, यह हंड्रेड परसेंट गलत प्रश्न है, ठीक है। तो ऐसे में आप आपत्तियां उठाइए, आपके मार्क्स ज़रूर इंक्रीज होंगे, ठीक है। वीडियो को कर दीजिए लाइक और चैनल पर अगर पहली बार हैं तो कर लीजिए सब्सक्राइब। ऐसी अपडेट्स हम आपको देते रहते हैं। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।